जै गंगे, जै श्री कृष्णा, स्वागत है आप सभी दर्शकों का एक बाब फिर से हमारे इस बहुत special बहुत खास प्रोग्राम में जिसका नाम है Self-Realization with साधवी भगवती सरस्वतीची मैं हूँ आपके साथ नेहा सरवेश शुकला हमने अपने पिछले एपिसोर्स में अब तक बहुत बारीक बहुत चुटी चुटी जानकारियां आपको ऐसी दिये हैं जो हम जो बिखरे हुआ हैं ना हम सबको एक कर सकती एक सूत्र में बान देती है एक मोती की तरह माला में पि करने वाली बात है आज के वक्त में हमसे कोई कुछ कह देता है कोई कुछ बोल देता है फिर वो हमारे पास माफी मांगने के लिए आता है क्या वाकि में हम लोग माफ कर पाते हैं और अगर उसने इतनी बड़ी गल्ती कर दी है तो क्या वाकि में हमें माफ करना चाहिए आई इस पर डीटेल में बात करते हैं समझने की कोशिश करते हैं साध्वी भगवती सरस्वती जी से साध्वी जै गंगे जै श्रीकृष्णा मुझे एक बात समझ में नहीं आई मैं तो मुझे लगता है कि 6-7 साल होगे मुझे आपकी साथ एपिसोड करते हुए लगातार आप हमेशा कहती हैं विनम्रता का भाव लेकर आओ आप हमेशा कहती हैं कि खुद को हमेशा दूसरों से छोटा मानो दूसरों के सामने हमेशा सुपीरियर मत बनो हमेशा प्यार बाटो लेकिन जब हम यहाँ पर बात करते हैं कि मालो किसी ने कुछ कह दिया और ऐसा कह दिया कि बात सेल्फ रिस्पेक्ट किया गई बात ऐसी आ गई कि बस अब आज के बाद मैं तुम्हारा जहरा नहीं देखूँगा क्योंकि तुमने ऐसा बोल कैसे दिया और इतनी बड़ी बात भी नहीं थी जितना मुझे तुमने बोल दिया अब ऐसी स्थिती में कैसे संभावे कि आप उसको माफ कर दो सबसे पहले चीज हमको स्वहीम से ये पूछना है कि माफी किस के लिए है जब तक हमको लगता है कि माफी सामने वाले के लिए है तो तो दन we can come up with so many reasons why not to do it he doesn't deserve it बाद बड़ी गल्ती की lots of reasons लेकन माफी सामने वाले के लिए नहीं है माफी अपनी लिये है हम किसी को किसने हमसे गल्ती की हमको गल्ती की कोई भी गल्ती fourthова को बड़ा जीज हो हम उनेके लिए फरिगबनी करते हम अपनी लिए फरिगब करते है Why? कि जब तक में फरगिवना करो, I am stuck with that person. I am bound, chained to what they did. जब तक में वो अक्षिन, चाहे उनोने मुझको अब्यूस किया, बट्रेय किया, चीत किया, बढन किया, or in any other way, हर्म किया. जब तक that anger, those grudges, that pain, is in my mind and my heart. I am chained to that person. I am chained to the action that they did. I can't be free. हम इसले फरगिवकर्टे, because आपको जो बहुआ, you deserve to be free. But if you hold grudges and you hold on to pain without letting it go, you're not free. So our forgiveness does not mean, आपने जो किया, ठीक किया, या कोई बाद नहीं. कभी-कभी लोग ऐसे चीज करते हैं, that are really very big things, very wrong things. हम ऐसे नहीं कहर रहे हैं, कि जो किया, कोई बाद नहीं. जो किया, अचा किया. दुबारा करो जिड़ा, प्लीस. हम ऐसे नहीं कहर रहे हैं. लोग उनको ऐसे लगता है, कि if I forgive, then उनको लगेगा, कि ठीक किया, कोई बाद नहीं. जो किया, forgiveness इस का मतलब नहीं है. forgiveness का मतलब बस इतनी है, कि आपनी मुझ से, जो किया, I deserve to be free. And I cannot be free until I let go of my anger at you. My anger for you is a chain that binds me, that holds me, that keeps me stuck. में इसलिए फरगिव करती हूं, because I deserve to be free. गल्ती तो अपनी किया, अब्यूस अपनी किया, हार्म अपनी किया, चीत अपनी किया. में अपनी कुशी जो हैं, अपनी शांती. भ्हागाई धनी, why would I sacrifice that? Because of your mistake. But when we don't forgive, that's exactly what we do. we say, you hurt me, you lied, you cheated, you harmed, you abused. चलो, अब मेर कुशी बेलो, अब मेर स्थांती बेलो, अब मेर फ्रीडम बेलो. Why would we possibly do that? My freedom, my joy, my peace, these are the most precious things in my life. They hurt me enough, that was bad enough. Now why would I give them all of my joy and freedom and peace for the next days, months, years? But if you don't forgive, that's exactly what you do. तो हम इसलिए फर्गिव करते, because I want to be in joy, I want to be in peace, I want to be free. And I deserve all those things, and I can. I have the freedom to be joyful, to be peaceful. आपने जो भी मुझ को किया, जो भी मेर साथ किया, I still can be joyful. If I forgive you. और देखो, जिसने किया कुछ कलती, कार्म का फल तो मिलेगा, मिलेगा उनको. We are not the karmic police. एसे नी कि मैने फर्गिव किया, तो फिर बगवान ने माफी किया, या कार्म का फल ने मिलेगा. एसे नी है. We are not the karmic police. We are not the ones in charge of someone else's karmic fruit. उनका जो कार्म का फल है, वो जरूर मिलेगा. My grudge or my forgiveness only have the impact on my own karmic fruit. मुझको क्या मिलने वाले. शांती मिलेगा, कुषी मिलेगा, अनन मिलेगा, मोक्ष मिलेगा, या मिसरी मिलेगा. That's the decision that I make when I decide whether to forgive or not. तो अम इस्ती एफरगिवने कार्थे क्योंकी ता परसन इस फरगिवबब या कोई चोटी सी चीज़ती. But we simply forgive because you've done enough already. Now I'm not gonna also hand you my joy and my peace and my freedom. मुझको कुब बीलेगा, या मिलेगा, या मिलेगा, या मिलेगा, या मिलेगा. या मिलेगा, या मिलेगा, यि सुंधर सा अपने लगवाया, या मिल्या क्योच्चे लिया. तो लेक्सेञ कि आपने एग एःसा सुंदर काउच लिया, और आपने मुछ्कों अपने गाढ मे बुलाया, और फिर आप अपनी हात से, मेरे लिये गरम-गरम चाय, गरम-गरम काफी बनाया, वाप-स आ के मेरको दिया, और फिर पीनी से पहले मैंने सब गिरा दिया काउच के अपर आपका नेया वाइट काउच फिर मैं उठके चले गया करेंगे क्याप? सबसे पहले चीज क्या करेंगे? मेरा पीची पीची बागेंगे? सबसे पहले चीज अपनी काउच को साफ करेंगे क्योंकि आपको लगेगा हरे स्टेन लग जाएगा let me clean it because if I wait 5 minutes, 10 minutes, half an hour then I will not be able to get this stain out coffee stains, tea stains सब से पहले चीज, you will clean your couch फिर मेरे से जो बात करना है बता बाद की बात है right now, first thing, clean the couch ये बताओ, क्या आप जो मनी stain किया are you going to keep it, don't clean it no and then, जो भी आते हैं, you can show them, देखो सार्वी जी ने क्या किया मुझको मनी इतनी प्यार से, अपनी हाथ से ही, coffee बनाया, चाई बनाया उनके लिए और फिर गराया मेरा couch के अपरद, फिर उटके चल दिया just tha कि लोगों को दखा साकते हैं, you leave the stain of course not, क्यूंकि आपको पता है कि ये couch उसके साथ मुझे ही रहना है and if the stain stays where dhere dhere sari ants ने लगेंगे, bacteria ने लगेंगे, bad smell हो जाएगा उससे वो तो मुझे है उसके साथ जीना है, I have to live with the bad smell, the ants, the bugs, the bacteria couch तो मिरा गर्द में है so you clean it, you're not gonna leave it and take lots of pictures and post it on social media देखो देखो क्या क्या आज की इतनी ants आगिया but this is what we do in our lives somebody hurts us, they stain our hearts and what do we do? उनकी पीचे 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 बाग जाते वापस आओ, इसको ठीक कर दो ठीक कर दो, माफे मांगो say you're sorry, feel badly, fall at my feet we want somebody to feel very badly वापस आके इसको ठीक कर दो जब तक आप वापस नहे आओगे मै इसको ठीक नहे करूंगी मै बते रहूंगे उसी stain की अपर जब तक आप नहे आओगे वापस that's what we do in our lives you hurt me but I will not feel better जब तक आप मेर पास नहे आओगे माफे मागने के लिए जब तक आप सारी नहे कहेंगे मै काने नहे कापऊंगी मै सोने जाओंगी I'm just going to basically be here on this stained couch if we care that much about our couches what about our hearts when somebody hurts us it stains our hearts इतना अकल है अपनी की couch को साफ करो तो एक नया couch भी करीज साखते थे लिकन एक नया दिल आप करीज नही साखते तो जब इतना अकल है की couch को साफ करना तो कम से कम इतना अकल होना चाहे की दिल को साफ करना जाल्दी जाल्दी before there's any stain on it before anything lasts clean the heart, let it go let it go फिर जो भी बात उनके साथ करना है या नहीं करना तो बात की बात है but the very first thing I do is I clean my heart means I forgive I let it go doesn't mean that I let them keep doing it again इसका मतलब निये की फिर से आओ दुबारा करो we learn our lessons की अच्छा उसको गर्ड पर नहीं बूलाना है तो ये जज्मेंट हम अपने रिष्टो में तो कर लेते हैं भाई है, बहन है, मम्मी, पापा या हमारे बच्चों है, माता पिता है उन सब के साथ तो हम कर लेते हैं कि ठीक है, आपने गलती की हमने आपको माफ कर दिया कभी-कभी हमें जबरदस्ती भी करना बढ़ता है क्योंकि हमें रिष्टे चलाने होता है लेकिन कुछ ऐसे रिष्टे होते हैं जिने हम इंपोर्टेंस नहीं देते हैं भाई ये तो हमारे खून के रिष्टे हो गए लेकिन कुछ रिष्टे ऐसे होते हैं जिन से हमारा कभी-कभार मिलना होता है लेकिन उनको माफी मिले या ना मिले वो हमें माफ करें ना करें हमें कोई फरकी नहीं पड़ता सालो साल ऐसी चलता रहता है क्यों? क्योंकि वो हमारे कुन के रिष्टे नहीं बसी से लिए चाहे आपका फैमली में से किसी ने कुछ किया या किसी और ने कुछ किया if you are holding a grudge in your heart अप लिके रको, you are suffering लिके रको, you are not free because these grudges are what keep us from being free these grudges are what bind us to the past गल्ती उसने किया शाएड एक पर किया, शाएड दस पर किया लेकिन में उसी पास्ट कि गल्तियां में उसको प्रेजंट में लेके जारी हूं I am the one bringing them all into the present मेरे विचार से, मेरे ग्रज़ से, मेरे पेन से उनोने मुझ को एक बर, दस बर हर्ट किया थ में कुड को, स्वेम को, रोज, हर्ट कर दी हूं by holding this grudge, by keeping this anger वो केते है, being angry is like drinking poison but expecting कि सामने वाले मर जाएगा Poison तो मेने पिया मर्दने वाले में हूं and grudges are poison Anger is poison so if you are holding a grudge whether it's with a family member whether it's with someone in the community doesn't matter whatever grudge you are holding it is sucking your life blood it's sucking your joy it's sucking your peace it's sucking your freedom let it go so that you can be free leave their karmic fruits up to the law of karma jo bhi milna chahiye milenge it's the law of karma it's the law of karma destiny of being miserable and then of course also we use it as an excuse what the may succeed nahin karpai may ye nahin karpai kyunki ono ni mujhko esay kiata may isli hai rat infested house may jiri hon kyunki panch saal phele ono ni mere kyauch ki upard kofi giraia or phele saare aans hai for saare rats aane lagai isli hai me be marred hon because i've made the decision to keep that stained couch not to clean it that's a decision that's a karm or usi karm se mere mere bagya is being written whether i'm gonna be joyful peaceful free or whether i'm gonna be stuck so as we as we clean the couches clean your heart let it go let it go because you you aapko jo bhi hua jisne jo bhi kia aapko ya apne jo bhi kia because we also don't forgive ourselves aapne jo bhi kia ya saamne wale ne apko hi jo bhi kia in all circumstances freedom moksha is your birthright joy anand shanti is your birthright grab it but first you have to let go of jo phele se hatme hai grudges angered jab tak isko pakar karke bed jayenge to koi jaga nije shanti ke liye to usko chodho or shanti ko prapt karo anand ko prapt karo or maaf karna sikhiye aapne basit nahi saadvi ji baat baat dhaniwaad aapka jodhani ke liye jay gangay jay shri krishna jay jay